Hi friends, welcome to our channel super trader Lakshya. हम बात करें किस तरीके से प्लान कर सकते हो कल के लिए। दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। सबसे पहले ये कि Electoral bond की लिस्ट बाहर आ चुकी है, लेकिन किसी को अभी तक कुछ समझ में आ नहीं रहा है। मुझे भी नहीं समझ में आ रहा, मैं इसका एक्सपर्ट नहीं हूँ तो मैं अभी कुछ कमेंट नहीं करूँगा। दूसरी चीज़ है कि Election Commission के दो जो कमिश्नर जो पोस्ट खाली थी, गवर्नमेंट ने जल्दीबाजी में उन्हें अपॉइंट कर दिया है और कल सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करेगा इसी केस से रिलेटेड कि क्या गवर्नमेंट की बॉडी को जहाँ पे मेजोरिटी गवर्नमेंट की है वहाँ पे इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट करने की फुल पावर होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। तो काफ़ी लफड़ा चल रहा है यहाँ वहाँ और काफ़ी सारी न्यूज़ आ सकती है। आज का मार्केट बहुत थकावट वाला था। कल मार्केट में मेरा जो लॉस हुआ था आज मैंने ऑलमोस्ट रिकवर कर लिया। मैंने बहुत, आज बहुत टफ था, मैं सही बताऊं, मतलब प्रॉफिट देता था फिर मैं नहीं निकला तो लॉस हो जाता था, फिर प्रॉफिट, तो इस तरीके से छकाया मार्केट ने क्योंकि प्रीमियम डिके काफ़ी था, विक्स काफ़ी ऊपर से गिरा। तो मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि ज़रूरी नहीं कि आप कई बार, जैसे कल की, कल क्या था, कल बेसिकली जो गलती थी जो मैं नॉर्मली कम करता हूँ वो थी कि करंट एक्सपायरी में मैंने सोचा कि कोई चांस नहीं गिरने का, मार्केट ऑलरेडी टेक्निकली बाउंस आना था, नहीं आया। और उसके बाद करंट एक्सपायरी के प्रीमियम्स थे। फिर उसके बाद जब मैंने शिफ्ट किया अगले वीक में तो मैंने कुछ रिकवरी की और आज मैंने ऑलमोस्ट 90% लॉस रिकवर हो गया। इस महीने मैं ऑलरेडी अच्छे खासे प्रॉफिट में हूँ। तो मेरा प्लान ये हो रहा है कि यार इतना रिस्क अब लेने लायक मार्केट है नहीं, क्योंकि कब कहाँ क्या करता है कोई स, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं बड़े मूव पकड़ नहीं पा रहा in spite of taking good entry. तो मैं अपना कैपिटल कम करने की सोच रहा हूँ क्योंकि मुझे स्विंग अच्छे मिल रहे हैं लेकिन मैं उसमें बैठ नहीं रहा हूँ, क्योंकि जब आपका कैपिटल करोड़ दो करोड़ होगा तो आप कहाँ से बैठ पाओगे, समझ रहे हो ना, क्योंकि वो हल्का सा भी आपके अगेंस्ट गया तो माइनस दिखाता है 15 लाख 20 लाख। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है ऑप्शन बायर के लिए, तो मुझे थोड़ा सा ये करना पड़ेगा। आई होप आपको भी ये समझ में आ रहा होगा, हेल्प करेगा कि आपको अपने कैपिटल को थोड़ा कम करना चाहिए। अब दूसरी चीज़ यहाँ इंपॉर्टेंट ये है कि आज मार्केट में निफ्टी ऊपर, बैंक नीचे, मिड कैप फिर से ऊपर, तो अब क्या हो सकता है? तो मेरा मानना है कि कल फिर आ, मार्केट थोड़ा सा रिएक्ट करेगा न्यूज़ और इवेंट्स पे। आ, जो Electoral bond की लिस्ट कल शाम को आनी थी वो ऑलरेडी आ चुकी है। गिफ्ट निफ्टी 100 पॉइंट डाउन दिखा रहा है, लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि इसका कोई रीज़न है। अगर मैं डेटा की बात करूं तो डेटा बहुत ज़्यादा बियरिश नहीं है FII की तरफ से, तो मिक्स्ड काइंड ऑफ डेटा है। तो मैं ये कहूँगा कि अगर पहले गिर गया तो उठ सकता है और पहले उठ गया तो फिर गिर सकता है। नेट नेट कहीं जाने का लग नहीं रहा है और प्रीमियम डिके से लोग मारे जा सकते हैं अनटिल एंड अनलेस ऐसी कुछ चीज़ हो जाए जो मार्केट में बहुत बड़ी हो पॉलिटिकली, जैसे सुप्रीम कोर्ट की कोई खबर आ जाए, समथिंग लाइक दैट. तो मेरा मानना है कि banknifty वीक रहेगा, उसका डेटा वीक है, निफ्टी का डेटा स्ट्रांग है, इसलिए खिचड़ी पकती रहेगी। तो banknifty निफ्टी को बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जाने देगा और निफ्टी ऊपर जाना चाहता है based on other stocks other than bank Nifty. तो निफ्टी का जो रेजिस्टेंस है 22,200 220 है, निफ्टी का जो सपोर्ट है 22,050 है इमीडिएटली, उसके नीचे बियरिश हो जाएंगे। banknifty का जो सपोर्ट है 46,550 है, जब तक वो होल्ड करता है बहुत ज़्यादा बियरिश नहीं होना है आपको, उसके नीचे आपको ज़्यादा बियरिश होने का मौका मिलेगा क्योंकि फिर हम 45,900 तक गिर सकते हैं। बाउंस आया तो 47, 47 200 रेजिस्टेंस एरिया रहेगा banknifty के लिए, जहां पे आप शॉर्टिंग कर सकते हो। अपने FREE Telegram CHANNEL पे आज मैंने बताया भी था कि वहां से एक अच्छा एरिया है जहां से ये वापस से गिर सकता है और बैंक ने अच्छा फॉल दिया, निफ्टी ने भी दिया, लेकिन निफ्टी बाद में फिर बाउंस कर गया था। तो डेटा के हिसाब से ऐसे लग रहा है कि अगर गैप अप हुआ तो फिर वहां शॉर्टिंग के लिए अच्छा अपॉर्चुनिटी है और गैप डाउन हो गया तो फिर आपको निफ्टी में बाउंस के चांसेस मिल सकते हैं और बैंक में इतनी रिकवरी शायद ना हो। लेकिन आपको पता है कि एक दिन बैंक स्ट्रांग होता है, एक दिन बहुत वीक हो जाता है, तो ये चीज़ें अदला बदली चल रही है, किसी दिन स्प्रिंग की तरह उछलने लगता है। तो it's very difficult to say कि ऑपरेटर्स जो बिग मनी है वो किधर खेल खेलेगी आपके साथ, लेकिन एज ऑफ now जो चीज़ दिख रही है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ। विक्स डाउन है, इसके कारण आपको प्रीमियम डिके बहुत ज़्यादा आज मिला होगा, कल भी प्रीमियम काफ़ी डिके हो सकते हैं। तो ऑप्शन सेलर के लिए ये ऑप्टिमल है, मतलब सेल द बाउंस है। तो आप कॉल सेलिंग में अगर हैं तो आपको बाउंस पे कॉल सेल करते हैं तो आपको टेंशन की बात नहीं है। अगर आप गिरे हुए में सेल करते हैं तो आपको टेंशन तो होनी ही चाहिए ऑब्वियसली, है ना। <laughs> और मिड कैप आज बाउंस मारा है, मुझे लगता है कि टोटल फॉल का ये ऑलमोस्ट twenty thirty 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 five percent का बाउंस है। यहाँ से फिर से वापस से रिवर्सल डाउन साइड का आ सकता है। तो अगर कल छोटा मोटा बाउंस मिले तो मिड कैप में आपको रिवर्सल दिख सकता है डाउन साइड के लिए। जैसा मैंने कहा कि बाउंस होगा तो सेलिंग करेंगे, अगर गैप डाउन हो गया तो फिर वहां से सेलिंग नहीं करेंगे, वेट करेंगे बाउंस का। यहाँ पे सेक्टर में बात करूँ तो मेटल आज थोड़ा सा उठा है, पाँच परसेंट गिरने के बाद डेढ़ परसेंट उठा है, नॉट ए बिग डील। और अगर आप ऑटो की बात करें तो ऑटो भी थोड़ा सा उठा है मिड कैप में और स्मॉल कैप में। स्मॉल कैप में अच्छा बाउंस आया है बाय द वे, कई स्टॉक सर्किट में थे तो, बट इट्स लाइक कि आज लोग बोलेंगे हाँ चलो ठीक है यार, अच्छा हुआ कल मैंने नहीं बेचा, और कल फिर गिर जाएगा, बोलोगे अरे यार मौका दिया था उल्लू बना दिया, आया समझ में। तो अगर अच्छा पैसा कमा रहे हो और रोज रोज की झिक झिक करके हार्ट अटैक से नहीं निपटना है तो डिसीजन ले लो जो भी है, मौके मिलेंगे। अभी चुनावी टाइम है और ये पाँच साल वाला चुनाव नहीं है, ये दस साल वाला चुनाव है, तो anything can happen, so be ready. पैसा आपका है और हेज रहना हमेशा जब भी जो कर रहे हो। देखो आपको लगता है मार्केट गिरेगा ही गिरेगा तो ट्वेंटी परसेंट आप कॉल साइड रहो, एटी परसेंट पुट साइड रहो। अगर आपको लगता है मार्केट उठेगा ही उठेगा तो एटी परसेंट ऊपर रहो, ट्वेंटी परसेंट नीचे रहो। मुझे लगता है यही शांति से जीने का एकमात्र तरीका है। विक्स थोड़ी कम हो रहा है तो ये अच्छी बात है, लेकिन विक्स बढ़ गया तो फिर वो ये प्रीमियम महंगे हो जाएंगे। अगर विक्स कम है और विक्स कम पे ही रहता है तो आई थिंक प्रीमियम्स में हम लोग को बहुत महंगे प्रीमियम्स नहीं मिलेंगे, तो थोड़ा मूवमेंट मिलेगा। वरना क्या होता है, फिफ्टीन अगर विक्स चला गया तो फिर आपका नॉर्मल प्रीमियम आपको एट द मनी मिलता है तीन सौ रुपये का, आप आउट ऑफ मनी लोगे वो मिलेगा आपको दो तीन सौ पॉइंट दूर का लोगे वो मिलेगा सौ डेढ़ सौ का, ठीक है, ज़्यादा ही दो सौ ढाई सौ का मिलेगा। एट द मनी वाले चार सौ साढ़े चार सौ होते हैं। तो उसमें आपको अगर फाइव हंड्रेड पॉइंट का फॉल आ जाता है तो मिलता कितना है, सिक्सटी परसेंट।
ये प्रॉब्लम है। अभी अगर विक्स थर्टीन पे ही रहे और मार्केट गैप डाउन हो जाए और उस गैप डाउन पे विक्स ज़्यादा ना बढ़े तो उस गैप डाउन पे आपको अच्छा पैसा बनेगा। भले फिर से जब विक्स कूल डाउन थोड़ा सा भी हुआ तो डिके हो जाएगा, लेकिन मूव मिलेगा। तो ये विक्स की कैरेक्टरिस्टिक है जो आपको समझनी पड़ेगी। मार्केट में हर दिन बैठ के ऑब्जर्व करना पड़ेगा। देखो, हर समय बटन दबा के ऑब्जर्व करना जरूरी नहीं है, कई बार देखा करो अपनी आंखों से। यहाँ पे ये चीज़ है। उसके अलावा अगर बात करूँ तो यूएस फ्यूचर थोड़ा सा रेड है और आई थिंक यही है आज का सारांश कि Electoral bond की जो लिस्ट आई है उसके केस में क्या होता है, ये हमें थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि किस तरीके से लिस्ट में कोई नाम आता है नहीं आता है। सारे जर्नलिस्ट और बहुत सारे लोग लग गए होंगे डेटा निकालने में, क्या है क्या नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जाएगा पूरे चुनाव में, तो आप कहीं ना कहीं से कोई ना कोई खबर आती हुई आपको दिख सकती है। और सुप्रीम कोर्ट की एक और चीज़ जो मैंने नोटिस की है कि फटाक से टाइम दो दिन तीन दिन के अंदर दे रहा है आ, किसी भी इशू को लेके। तो ये एक आ, जो चीज़ है ये एक रिस्क फैक्टर है कि अगर आज कोई जा रहा है रिक्वेस्ट लेके और परसों की डेट मिल रही है तो फिर आपका वो खतरा मंडराने लगता है दो दो दिन में, क्योंकि भाई ऐसी ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो पॉलिटिकल पॉलिटिक्स को इम्पैक्ट कर सकती हैं, राइट। तो आपको वहाँ पे हमेशा ध्यान देते रहना है ब्रेकिंग न्यूज़ कब कहाँ आ रही है, और सिर्फ मार्केट की न्यूज़ नहीं, थोड़ी पॉलिटिकल न्यूज़ भी, ब्रेकिंग न्यूज़ ये वो देखते रहिए। तो ये है फिलहाल फाइनेंस वीक, मतलब banknifty, निफ्टी में bank Nifty sell the bounce में ज़्यादा प्राइम कंटेंडर है और डिप होने के बाद बाउंस में निफ्टी प्राइम कंटेंडर रहेगा, ठीक है। तो इतना सिंपल समझोगे किधर के क्या करना है तो आपको आसानी होगी। आज भी जिसने निफ्टी में डिप में मैंने मैंने बताया था सुबह की बाउंस आ सकता है, अगर आप FREE Telegram CHANNEL पे हैं, वीडियो के पिन कमेंट डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है मैंने, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ फ्री में व्यूज़ देता हूँ, जब मेरा कोई मेरे को उंगली नहीं करता। बहुत सारे लोग यहाँ पे ऐसे हैं ना जो फोकट में मतलब कहते हैं, हमारे यहाँ कहावत है फ्री की बच्चिया के दांत नहीं गिनते, बच्चिया मतलब गाय की बच्ची, तो उसकी उसके दांत नहीं गिनते। यहाँ पे लोग दांत नहीं पूरी बत्तीसी गिनते हैं और फिर उसमें उसके लिए पेस्ट और दंत मंजन भी मांगते हैं। तो फिर मेरा कभी कभी दिमाग खराब होता है तो फिर मैं व्यूज़ नहीं देता हूँ। मैंने कहा जाओ अपने तुम अपने हवाले। और फिर लोगों की सबकी मेजर पब्लिक की जनता का नुकसान होता है इसके कारण। तो मैं से रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे को ना आपकी तारीफ चाहिए, ना मेरे को आपका क्रिटिसिज्म चाहिए, ना मेरे को आपको सही गलत का जजमेंट चाहिए। मुझे अपना काम शांति से करने दो। अगर चाहते हो कि मैं अपना काम ना करूं, ठीक है, तो आप मेरे को खूब सारे कमेंट में बोलो कि आप बंद कर दो। और अगर आप चाहते हो कि मैं अपना काम लगातार करता रहूं तो इस वीडियो में लाइक इतना दिखा दो कि मुझे लगे कि हाँ यार डेफिनेटली लोग चाहते हैं, और कमेंट सेक्शन में बताओ कि आप चाहते हो या नहीं चाहते हो। FREE Telegram CHANNEL है, आप जाके ज्वाइन करो। वीडियो के पिन कमेंट में फेक चैनल पे मत घुस जाना, बहुत सारे फेक चैनल बनाते हैं, तो जो फेक चैनल बनाते हैं उनका सरिया स्वागत होगा कभी ना कभी। लेकिन एक और चीज़ है, कोई भी आपसे पैसा मांगता है क्रिप्टो रिलेटेड, कोई भी पैसा investment related, demat account handling, ये सब मैसेजेस जो आते हैं प्लीज़ इससे बच के रहें। सारा का सारा स्कैम है, आजकल बहुत तगड़ा स्कैम चल रहा है। क्रिप्टो में इन्वेस्ट करेंगे, सुबह पैसा लेंगे शाम को दे देंगे, ये सारा स्कैम है, इससे भी बच के रहें। तो आपको बहुत कुछ चीज़ों से बचना है इस जीवन में आगे सफल होने के लिए, ठीक है। स्कैम से बचना है, मार्केट की वॉलेटिलिटी से बचना है, कर्ज में नहीं डूबना है उससे बचना है, और माँ बाप आपकी पसंद की लड़की से शादी ना करें उससे भी बचना है अगर आप चाहते हो तो। <laughs> जस्ट मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं बहुत जल्द, बाय।